दोस्तों नमस्कार। ये वीडियो आप सबके लिए पॉपुलर डिमांड की वजह से हिंदी में। अक्सर मैं जब अपनी मोटिवेशनल वर्कशॉप्स करने जाता हूं तो मेरे को लोग पूछते हैं, पर्टिकुलरली जो यंग लोग हैं वो मुझसे एक सवाल करते हैं और वो ये है कि सर हमारे को सक्सेस तो चाहिए, लेकिन हमारे को कोई ऐसा रास्ता बताइए कि हमको सक्सेस डायरेक्टली मिल जाए और हमारे को हार्ड वर्क के रास्ते नहीं जाना पड़े। इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा अपना किस्सा अपनी पर्सनल लाइफ से बताना चाहता हूं। जब मैं स्कूल में पढ़ता था, मैंने अपनी स्कूलिंग मैक्सिमम चंडीगढ़ से की है। मेरे फादर एयरफोर्स में काम करते थे। तो उस समय मैं हम लोग गर्मियों की छुट्टियों में अपने गांव में घूमने आया करते थे जो हरियाणा में स्थित है। और एक पर्टिकुलर दिन मेरे को याद है कि दोपहर को मेरे को बहुत भूख लग रही थी और जिस तरह का खाना घर में बना हुआ था सब जॉइंट फैमिली में, वो मेरे को पसंद नहीं था। तो मैं बहुत नाराज और परेशान और गुस्से में था। तो मेरे ताऊजी जो थे, जो मेरे फादर के एल्डर ब्रदर हैं, उन्होंने मेरी मेरे को देखा और मेरे को पूछा कि बेटा क्या बात है। तो मैंने बोला ये कोई खाना है, ये कोई खाना खाते हैं, ये तो बिल्कुल कुछ भी नहीं है, अच्छा नहीं है। तो उन्होंने मेरे को बोला कि बेटा ऐसा करते हैं, यहाँ से आज हम आपको एक रेस्टोरेंट ले चलते हैं। ऐसे रेस्टोरेंट गांव में रेस्टोरेंट कहाँ से आया यहाँ पे? बोला बेटा एक नया रेस्टोरेंट खुला है और हम वहां चलते हैं और आप जो मर्जी ऑर्डर करके खा लेना। मेरे को बड़ा अच्छा आइडिया लगा, मैं तुरंत रेडी हो गया और हम लोग रेस्टोरेंट के लिए निकल गए घर से। निकलते जब चल चलते रहे हम, चलते चलते तकरीबन पाँच सात मिनट हो गए, गर्मी का टाइम था, पसीने वगैरह आने लगे। तो मैंने पूछा कि ताऊ जी कहाँ पे है रेस्टोरेंट, कहाँ है? तो बोला रेस्टोरेंट बस अभी पाँच मिनट और लगेंगे। तो खैर जोश तो था ही, भाई अच्छा खाना मिलने वाला है। मैं चलता रहा उनके साथ में और और दस मिनट बीत गए, गांव खत्म हो गया, खेत शुरू हो गए और उसके आगे और जा रहे हैं, फिर फिर रेस्टोरेंट नहीं मिल रहा और कहीं रेस्टोरेंट नजर भी नहीं आ रहा है। तो मैंने बोला कि ताऊ जी यहाँ तो कोई रेस्टोरेंट नहीं है, यहाँ तो सब खेत नहीं। बोला बेटा बस विश्वास करो, बिल्कुल पास में ही है, थोड़ा सा आगे चलते हैं और आपको जो है रेस्टोरेंट मिल जाएगा। और ऐसे करते करते हम लोग तकरीबन एक घंटा धूप में चलते रहे और सिचुएशन ऐसी हो गई कि एक पॉइंट आया कि मैं एक पेड़ के नीचे बैठ गया और मैंने बोला कि ताऊ जी और मैं आगे नहीं जा सकता। तो वो भी मेरे बगल में बैठ गए। उनके पास एक छोटा सा बैग था, झोला टाइप, और उसको उन्होंने खोला और उसमें से एक उन्होंने एक रोटी निकाली सूखी हुई और एक प्याज निकाल के उन्होंने फोड़ी और साथ में उन्होंने मेरे को बोला कि ये पानी छाछ है, अभी ये खाओगे? तो भूख भी लग रही थी, परेशान भी था, तो मैंने बोला चलो यही दे दो। और मैंने जब उसको खाया और तब मेरे को लगा कि यार ये तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। मैंने बोला ताऊ जी ये तो बहुत ज़्यादा टेस्टी चीज़ है, इतनी टेस्टी चीज़ तो मैंने कभी ज़िंदगी में कभी नहीं खाई।
तब उन्होंने मेरे को एक बात बताई थी कि बेटा, जिंदगी में जब भी कोई चीज अचीव होती है ना, अगर वो हार्ड वर्क के रास्ते जाके अचीव होती है तभी हम उस चीज को अप्रिशिएट करते हैं। तो दोस्तों, इस बात को याद रखिए, आपको अगर कोई चीज बगैर हार्ड वर्क के मिल भी जाएगी, मजा नहीं आएगा। मजा आपको तभी आएगा जब आप हार्ड वर्क करके अपनी चीज को अचीव करोगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि सारे के सारे आज हम इस चीज को निश्चय करते हैं कि हम लोग हार्ड वर्क करेंगे और खूब हार्ड वर्क करेंगे, क्योंकि हार्ड वर्क करके आज तक कोई भी इंसान मरा नहीं है। इंसान आलस के कारण या बेकार की बातों के कारण मरते हैं। हार्ड वर्क से केवल सक्सेस प्राप्त होती है। सो, इस चीज को हमेशा याद रखें और wish you all the best. Thank you.